Hello guys, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज के March 2nd Week के करंट अफेयर्स के बारे में। सो द क्वेश्चन is, Himachal सरकार ने 2.85 करोड़ की कितनी स्नो क्लियरेंस अटैचमेंट खरीदी हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं 80, 69, 76 या 85। तो इसका आंसर है 76 attachments. Next question, chief minister Shri Jairam Thakur ने हिमाचल के कौन से जिले में hockey astroturf and indoor stadium तैयार करने की घोषणा की है? तो ये इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है Mandi district. Next question, Himachal Pradesh में कितनी नई पंचायतों का गठन किया गया है? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है 412। तो हिमाचल में 412 नई पंचायतों का गठन किया गया है। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री श्री वीरेंद्र कंवर जी ने बताया कि वर्ष 2020 के दौरान पूर्व ग्राम पंचायतों में से 404 तथा नगर पंचायत के क्षेत्र से बाहर निकाले गए क्षेत्र की 8 यानी कुल 412 नई पंचायतों का गठन किया गया है, जिनमें नगर निगम नगर पंचायत में 23 ग्राम पंचायतों के सम्मिलित किए जाने के उपरांत ग्राम पंचायतों की संख्या 389 की बढ़ोतरी हुई है। तो इसलिए प्रदेश में टोटल 412 नई पंचायतों का गठन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि महोत्सव में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने स्थानीय प्रतिभा, कौशल और उत्पादों को प्राथमिकता देने के लिए कौन सी नई स्कीम चलाई है? तो ये इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है vocal for local. Next question, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस अस्पताल में नई स्लाइस सिटी स्कैन और सीलिंग माउंटेड एक्सरे मशीन समर्पित की? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज नेरचौक मंडी। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर श्री जयराम ठाकुर जी ने 128 स्लाइड सिटी स्कैन मशीन जो 7 करोड़ रुपीस की है और सीलिंग माउंटेड एक्सरे मशीन जो 1.20 करोड़ रुपीस की है उसे लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज नेरचौक मंडी को समर्पित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश विधानसभा में कितने करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट 2020-21 पेश किया है? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है 9,125.12 करोड़ रुपए। सप्लीमेंट्री बजट यानी अनुपूरक बजट क्या होता है कि वर्ष के दौरान मंत्रालय और अन्य विभागों के द्वारा अतिरिक्त धन का अनुरोध किया जाता है तो यह सप्लीमेंट्री बजट में काउंट होता है। वर्ष 2020-21 के लिए सप्लीमेंट्री बजट जो ग्रांट किया गया था वो 9,125.12 करोड़ रुपीस का था, जिसमें नॉन प्लान कैटेगरी में 8,448.17 करोड़, प्लान पोर्शन में 280.84 करोड़ और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में 396.11 करोड़ रुपए शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण जयंती नारी योजना के अंतर्गत किस उम्र की महिलाओं को 1000 रुपये प्रति माह सामाजिक सुरक्षा पेंशन प्रदान की जाएगी? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है 65 टू 69 ईयर्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने अपने कार्यकाल का कौन सा बजट पेश किया है? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है फोर्थ बजट। तो Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी ने अपने कार्यकाल का चौथा बजट पेश किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने Himachal Pradesh विधानसभा में कितने करोड़ का वार्षिक बजट पेश किया? तो पीछे जो हमने क्वेश्चन किया उसमें सप्लीमेंट्री बजट दिया था और इसमें एनुअल बजट के बारे में कहा गया है। तो इसका आंसर है पचास हज़ार एक सौ बानवे करोड़ रुपीस। तो इस बजट के साथ साथ जो है वो प्रमुख बिंदु हैं महिला कल्याण और सशक्तिकरण, सामाजिक सुरक्षा विस्तार, स्वास्थ्य सेवाओं का सुदृढ़ीकरण, किसानों की आय में वृद्धि, स्वर्ण जयंती आश्रय योजना, रोजगार सृजन, औद्योगिक विकास व आधारभूत ढांचे पर बल, शिक्षा में गुणवत्ता इसके प्रमुख बिंदु हैं। हिमाचल सरकार द्वारा 12 नई जन कल्याणकारी योजनाएं भी चलाई गई, जिसमें स्वर्ण जयंती संपर्क सकल योजना, स्वर्ण जयंती जिला नवाचार निधि, परंपरागत बीज संरक्षण, बागवान योजना, सहायता समूह योजना, स्वर्णिम वाटिका, हरित भवन पहल, शगुन, नारी संबल योजना और नशा सेवन निवारण निधि योजनाएं शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिमला शहर को किस श्रेणी में ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में पहला स्थान मिला है? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है जिनकी आबादी 10 लाख से कम है और जिन शहरों की आबादी 10 लाख से अधिक है उनमें बेंगलोर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में शिमला को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और यह आकलन जो है मुख्य रूप से जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, अर्थव्यवस्था, किफ़ायती आवास, भूमि उपयोग योजना, सार्वजनिक स्थल, संस्कृति, परिवहन, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, ऊर्जा, शुद्ध पर्यावरण आदि मापदंडों के आधार पर किया गया है। Next question, ease of living index 2020 में शिमला शहर का स्कोर क्या है? तो ये इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है 60.90। पॉपुलेशन 10 लाख से अधिक के वाले शहरों में देखा जाए तो बेंगलुरु को फर्स्ट स्थान प्राप्त हुआ है जिसका स्कोर 66.70, पुणे सेकंड स्थान जिसका स्कोर 66.27 और अहमदाबाद को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है जिसका स्कोर 64.87 है। 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में शिमला को है फर्स्ट प्लेस जिसने 60.90 स्कोर किया है, भुवनेश्वर सेकंड प्लेस जिसने 59.85 स्कोर किया है और थर्ड प्लेस पे है सिलवासा जिसने 58.43 का स्कोर किया है। म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में देखा जाए तो 10 लाख से अधिक आबादी वाले क्षेत्रों में इंदौर फर्स्ट रैंक पे, सूरत सेकंड रैंक पे और भोपाल जो है वो थर्ड रैंक पे है। और 10 लाख से कम आबादी वाले क्षेत्रों में New Delhi MC first rank, Tirupati second rank और गांधीनगर थर्ड रैंक पे है।
Ease of living index 2020 जो है वो 111 देशों एक सौ, सॉरी, 111 शहरों में इसका मूल्यांकन किया गया और हिमाचल प्रदेश में देखा जाए तो शिमला फर्स्ट रैंक पे और धर्मशाला को सैंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। और म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में देखें तो धर्मशाला को सोलहवां और शिमला को चौबीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। इससे पहले जब 2018 में ये सर्वे हुआ था तो शिमला जो है वो 111 शहरों में से बानवे स्थान पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत उद्योग संघ हिमाचल प्रदेश के राज्य वार्षिक सत्र 2020-21 का विषय क्या था? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है regaining the growth momentum. Next question, Himachal Pradesh के किस जिले में कंगनीधार स्थित है? तो इसका ऑप्शन है कुल्लू, शिमला, मंडी या चंबा। तो इसका आंसर है मंडी डिस्ट्रिक्ट। आप देख सकते हैं ये मंडी टाउन है और ये ब्यास रिवर है और इसके साथ ये ऊहल खड्ड है और यहाँ पे जो है वो कंगनीधार स्थित है। हिमाचल प्रदेश के मंडी में बारह ज्योतिर्लिंगों वाले शिवधाम का नींव पत्थर हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी ने रखा है और यह जिला मुख्यालय से दो किलोमीटर की दूरी पर जो कंगनीधार है उस पर इसकी स्थापना की जा रही है। कंगनीधार 960 मीटर की ऊंची पहाड़ी पर इसे बनाया जाएगा और यह तीन से चार सालों के भीतर 9.5 हेक्टेयर के क्षेत्र पर यह शिवधाम बनाया जाएगा। 150 करोड़ रुपए के इस शिवधाम का डिजाइन जो है वो ओम की आकृति पर बेस्ड है। इस परियोजना का पहला चरण 40 करोड़ रुपए की लागत से पूरा होगा। आप देख सकते हैं ये शिवधाम का डिजाइन है और ये इसकी बेसिक ओम की आकृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नत जीवन समर्थन प्रणाली एम्बुलेंस का क्या नाम है जिसे हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हरी झंडी दिखाई थी? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है Jeevandayini. Chief minister Jairam Thakur ji ने आईजीएमसी शिमला में जीवनदायिनी की छह नई एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाई है और ये एम्बुलेंस काफ़ी हेल्पफुल है। इनमें कुछ नई सुविधाएं भी ऐड की हैं जैसे ICU ventilator, vital sign monitor, automated external defibrillator, suction pump, emergency kit, vacuum slim kit, mouth to mouth respirator और syringe infusion pump etcetera. Himachal Pradesh के हेल्थ सेक्रेटरी अमिताभ अवस्थी जी हैं और आईजीएमसी के प्रिंसिपल डॉक्टर रजनीश पठानिया जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश अल्पसंख्यक वित्त और विकास निगम के अध्यक्ष कौन है? तो इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है सुरवीन चौधरी जी। अभी हाल ही में HP minority finance and development corporation की फोर्टी फिफ्थ मीटिंग हुई जिसमें social justice and empowerment minister Sarveen Chaudhary ji ने बताया कि अब तक लगभग 4,408 लोगों को छियानवे दशमलव जीरो तीन करोड़ रुपए का लोन डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ में दो हज़ार सात सौ तिरसठ बेनिफिशियर्स को 54.90 करोड़ का लोन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया है और डिसेबल पर्सन्स में एक हज़ार छः सौ लोगों को 41.13 करोड़ रुपए का लोन डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। 2018-19 में देखा जाए तो 118 लोगों को चार सौ चौतालीस दशमलव चार पाँच लाख रुपए का लोन, 2019-20 में 119 लोगों को पाँच सौ दशमलव छः चार लाख रुपए का लोन और 2020-21 में 128 लोगों को छः सौ एक दशमलव एक पाँच लाख का लोन प्रोवाइड करवाया गया था। हमारी social justice and empowerment minister जो है वो सुरवीन चौधरी जी हैं और इनकी कंस्टिट्यूएंसी शाहपुर कांगड़ा से है और ये HP handicap finance and development corporation और HP minority finance and development corporation की मिनिस्टर भी हैं। Next question, Doctor Abhishek Thakur and Doctor Anita Thakur have awarded which award for their outstanding work during the COVID nineteen pandemic. तो डॉक्टर अभिषेक ठाकुर और डॉक्टर नंदिता ठाकुर को कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान उत्कृष्ट कार्य के लिए किस प्रकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये इसके ऑप्शंस हैं और इसका आंसर है Himachal achiever award. Doctor Abhishek Thakur और डॉक्टर अनंता ठाकुर को हिमाचल अचीवर अवार्ड से नवाजा गया है क्योंकि इन्होंने पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन के दौरान सरकार की काफ़ी हेल्प की। ये हमीरपुर में साई हॉस्पिटल चलाते हैं और इन्होंने इस पेंडेमिक के दौरान गवर्नमेंट को कोविड के पेशेंट को फ्री अकोमोडेशन और फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करवाई है। तो अमर उजाला ने इनके सराहनीय कार्य को देखते हुए इन्हें हिमाचल अचीवर अवार्ड से नवाजा है। सो गाइस, किसी को अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो हमारे Telegram channel HimachalSuccessBook से डाउनलोड कर सकता है। Thank you guys for watching video. Please like, share and subscribe the channel for further information.